हर्याना के उपमुखे मंती दुश्यन चोटाला को यूथ आइकन ओफ द इयर 2019 के सम्मान के साथ सम्मानित किया गया है ये सम्मान शुक्रवार को पंचकूला के P.W.D. रेस्ट हाउस में यू-एस की सारा गड़ी फाउंडेशन और यूके सेना मुख्याले के अधिकारियों के प्रतिनिती मंडल ने संयुक्त रूप से दिया सम्मानित होने के बाद डिप्टी सियन दुश्यन चोटाला ने दोनों संस्थाओं का अभार प्रकट किया वहाई इस मोके पर उन्होंने इस सम्मान को प्रदेश के युवाव को समर्पित करते हुए कहा कि यह सम्मान केवल उनका सम्मान नहीं है बलकि उनके साथ प्रदेश की तरक्की में काम कर रहे हजारों लाखों युवाव का है पतरकारों से रूबरू होते हुए डिप्टी सीम दुश्यंत ने कहा कि सारा गड़ी की लड़ाई में हजारों अफगान लड़ाकों का टकर देने वाले 21 योधाओं को याद करते हुए कहा कि बोर्डर पर अपनी पोश्ट बचाने के लिए अंतिन सांस तक वीर योधाओं ने लड़ाई रड़ी जिन पर उन्हें गर्व है उन्हेंने कहा कि उन 21 योधाओं में से दो वीर योधा Hर्याना के भी थे उन्होंने कहा कि वे आने वाली पीडियों तो इस वीर गाथा को पहुचाने का काम करेंगे साथ ही उन्होंने कहा कि ऐसे वीर योधाओं की वीर गाथा को नई पीडी से रूबरू कराने वाली सार गाड़ी संस्था के साथ जुड़ने और उन से सम्मानित होने का आज उन्हें सोभाग्य मिला है जिसके लिए वे उनका अभार प्रकट करते हैं वही डेलिगेशन द्वारा सारा गड़ी के वीर योधाओं की वीर गाथाओं को वीभिन भाशाओं में देश के परतेक कोने तक पहुचाने के सुझाओं पर उपमुक्य मंतरी ने कहा कि यह बहुत अच्छा सुझाओं है उन्हेंने कहा कि इन 21 वीर योधा के साथ साथ जितने भी विक्टोरिया क्रोस रहे हैं उनका एक अध्याओं हमारे इतिहास के साथ जुड़ना चाहिए उन्हेंने कहा कि इसके लिए केंद्रिय माधिमिक शिक्षा बोड को अपनी सभी इतिहास की पुस्तकों में इस अध्याओं को शामिल करना चाहिए उन्हेंने यह भी कहा कि सुझाओं को वह केंद्रिय मानल संस्थान मंतरी तक पहुँचाएंगे इस अवसर पर ब्रिटीश आर्मी से ब्रिगेडियर सीलिया हारवे, कर्नल जोल केंडाल, वारंट ओफिसर अशोक चोहान, कैप्टन जगजीत सिंग सोहल, सारागडी फाउंडेशन के गुरिंदर पाल सिंग, ब्रिगेडियर के एस कहले समाजी कारेकरता कवल जीत सिंग गिल म इसे ही लेटेश को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल